नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप सजवान और आज हम बात करेंगे साउथ की मशहूर एक्ट्रेस अनुष्का शेट्टी के फिल्मी सफ़र और उनके जीवन से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में, जिनके बारे में शायद आपको ना पता हो। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी वीडियो ला सकूँ।
ఒక తల్లి పాలు తాగిన వాళ్ళందరూ అన్నదమ్ములైతే ఒకే నది నీళ్లు తాగి బతికేవాళ్ళం. అన్నదమ్ములం అక్కా చెల్లెళ్ళం.
दोस्तों, अनुष्का शेट्टी साउथ की एक मशहूर एक्ट्रेस है जो कि कई तमिल और तेलुगु फिल्मों में काम कर चुकी है। उनका जन्म 7 सितंबर 1981 को कर्नाटक के मैंगलोर में हुआ था। उनके पिता का नाम एम एन विट्ठल शेट्टी है और माता का नाम प्रफुल्ला शेट्टी है। इसके अलावा उनके दो भाई भी है, गनाराजन शेट्टी और साई रमेश शेट्टी। गनाराजन शेट्टी उनके बड़े भाई है जो कि एक बिजनेसमैन है और उनके दूसरे भाई साई रमेश शेट्टी एक कॉस्मेटिक सर्जन है। अनुष्का शेट्टी ने अपनी शुरुआती पढ़ाई माउंट कार्मेल कॉलेज से पूरी की। इसके अलावा बेंगलोर यूनिवर्सिटी से उन्होंने बैचलर ऑफ कंप्यूटर की पढ़ाई भी की है। लेकिन बाद में उनका ध्यान योगा की तरफ जाने लगा और उसके बाद उन्होंने भारत ठाकुर से योगा की शिक्षा ली और वे एक योगा टीचर भी रह चुकी है। एक बार उनके योगा टीचर भारत ठाकुर ने उन्हें फिल्मों में हाथ आजमाने के लिए कहा और वे भी इसके लिए मान गई। उन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत 2005 में डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ की फिल्म सुपर से की। इस फिल्म में उनके अपोजिट अक्किनेनी नागार्जुन थे, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई। लेकिन इसके बाद 2006 में आई डायरेक्टर एस एस राजामौली की फिल्म विक्रमडू उनके करियर के लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुई। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। अनुष्का शेट्टी का असली नाम स्वीटी शेट्टी था, लेकिन डायरेक्टर एस एस राजामौली के कहने पर उन्होंने अपना नाम बदलकर अनुष्का शेट्टी रख दिया, जो कि उनके लिए काफ़ी लक्की साबित हुआ। इसके बाद उन्होंने 2007 में नागार्जुन के साथ फिल्म डॉन नंबर वन में काम किया और इस फिल्म में भी लोगों ने उनकी एक्टिंग को खूब सराहा। और 2009 में उन्होंने अपने करियर की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म अरुंधति में काम किया। इस फिल्म में उनकी एक्टिंग ने सबको अपना दीवाना बना दिया था और इस फिल्म के लिए उन्हें बेस्ट फीमेल का साउथ फिल्मफेयर अवार्ड और नंदी अवार्ड भी मिला। उनकी बेहतरीन एक्टिंग को देखते हुए उन्हें और भी ऐसी कई फिल्में ऑफर हुई, जैसे Vedam, Nagavali, king number one, Singam two आदि। और ये सारी की सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। और 2015 में उनकी दो बड़ी फिल्में रिलीज हुई, रुद्रमा देवी और बाहुबली। इन दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की। बाहुबली फिल्म की वजह से उन्हें पूरी दुनिया में पहचान मिली और आज के समय में वह साउथ की टॉप टेन एक्ट्रेस में गिनी जाती है और वे एक फिल्म में काम करने के लिए छः करोड़ रुपए तक चार्ज करती है।
और अब तक वे 70 से भी ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुकी है। अब बात करते हैं उनके जीवन से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स के बारे में। अनुष्का शेट्टी को कविताएं लिखने का काफ़ी शौक है और वे प्रकृति पर तेलुगु और इंग्लिश में कविताएं लिखना पसंद करती है। उनके फेवरेट एक्टर्स नागार्जुन और महेश बाबू है और फेवरेट एक्ट्रेस ज्योतिका और सिमरन है। उन्हें ऑडिशन देना पसंद नहीं है, जिस कारण कई बार वे कंट्रोवर्सी में भी फंस जाती है। इसके अलावा उनका निक नेम मैक है, जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। तो दोस्तों ये थे उनके जीवन से जुड़े हुए कुछ अनसुने फैक्ट्स। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी वीडियो ला सकूं। धन्यवाद।